नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे Railway Group D 2021 exam के ऊपर। तो ये सभी जो क्वेश्चंस होंगे सभी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे जनरल साइंस के। जनरल साइंस के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जो कि बार-बार एग्जाम्स में रिपीट होते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, heaviest naturally occurring element in the periodic table is. तो सबसे ज्यादा जो हैवी एलिमेंट होता है पीरियोडिक टेबल का जो कि नेचुरली पाया जाता है वो कौन सा रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा यूरेनियम। तो यूरेनियम जो होता है ये सबसे हैवी एलिमेंट होता है, सबसे भारी एलिमेंट होता है जो कि नेचुरली निकाला जाता है या फिर नेचुरली पाया जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये क्वेश्चन हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं अपने चैनल पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following is used in the manufacturing of fertilizers? तो फर्टिलाइजर्स को बनाने के लिए इनमें से कौन सा एलिमेंट होगा जो कि यूज करा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव. तो नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस, इन तीनों का यूज करा जाता है फर्टिलाइजर्स को बनाने के लिए। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the chemical name for milk of magnesia. तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का केमिकल नेम क्या होता है? अब आप सबको पता ही होगा कि केमिकल नेम और केमिकल फॉर्मूला के ऊपर काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसकी सेपरेट वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, तो आप उसको जरूर देखें। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो होता है क्या होगा उसका केमिकल नेम? तो हमारा आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो होता है ये केमिकल नेम होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का। The most abundant inert gas in the atmosphere is. तो सबसे ज्यादा पाई जाने वाली नोबल गैस या फिर इनर्ट गैस कौन सी है एटमॉस्फेयर पे? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्गन। तो आर्गन जो होगी, जो कि एक नोबल गैस होती है, सबसे ज्यादा पाई जाती है एटमॉस्फेयर में, सबसे ज्यादा पाई जाने वाली नोबल गैस रहेगी आर्गन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Detergent used for cleaning clothes and utensil contains. तो कपड़े या और चीजें धोने के लिए जो डिटर्जेंट होता है वो जो यूज करा जाता है उसमें क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सल्फोनेट्स। तो सल्फोनेट्स जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं डिटर्जेंट्स में, जो कि यूज करा जाता है क्लोथ्स या फिर बाकी चीजों को साफ करने के लिए, क्लीन करने के लिए। What is the atomic number of aluminium? Aluminium का एटॉमिक नंबर क्या होता है? तो एटॉमिक नंबर, मास नंबर हो गया, ये सब आप जरूर स्टडी करें क्योंकि फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो एल्यूमिनियम जो होगा उसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा थर्टीन। थर्टीन जो होता है ये एटॉमिक नंबर होता है एल्यूमिनियम का। जितने भी एलिमेंट्स होंगे सबके एटॉमिक नंबर आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the chemical formula of glycerol? Glycerol जो होता है उसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा C three H eight O three. C three H eight O three जो होता है ये केमिकल फॉर्मूला होता है ग्लिसरॉल का।
What is the pH value of baking soda? Baking soda का पीएच वैल्यू कितना होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 8.3। 8.3 जो होता है ये पीएच वैल्यू होता है बेकिंग सोडा का। अब आपको 8.3 के करीब जो भी ऑप्शन मिलेगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, वो आप ध्यान रखें। और दोस्तों पीएच वैल्यू जो होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है आपके एग्जाम के लिए, आप इसको भी अच्छी तरीके से पढ़ें क्योंकि पीएच वैल्यू के ऊपर क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा आपको पीएच वैल्यू के ऊपर, और जो पीएच वैल्यू होती है इसके ऊपर आपको सेपरेट वीडियो भी मिल जाएगी हमारे चैनल पे, तो आप उसको भी जरूर देखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the composition of nickel steel? Nickel steel जो होता है वो किस चीज का बना होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा F E C R N I. तो एफ ई जो होगा वो हो जाता है आयरन, सी आर जो होता है ये होता है क्रोमियम, और एन आई जो होता है ये होता है निकल। तो ये तीनों जो होते हैं इनका कंपोजिशन होता है निकल स्टील, जिसमें सबसे ज्यादा पाया जाता है निकल जो कि होता है 30 से 35%, क्रोमियम जो होता है वो होता है 20 से 23%, और जो आयरन होता है वो पाया जाता है 40% के करीब। और अगर आयरन जो होता है उसका जो कंसंट्रेशन होता है वो अगर ज्यादा बढ़ा दिया जाए तो निकल स्टील जो होता है ये कन्वर्ट हो जाता है, रिक्लासीफाई हो जाता है स्टेनलेस स्टील में। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि स्टेनलेस स्टील जो होता है, अगर हम निकल स्टील में जो आयरन होता है उसका जो कंसंट्रेशन होता है उसको बढ़ा देंगे तो वो स्टेनलेस स्टील में कन्वर्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the symbol of tin? तो टिन जो होता है उसका सिंबल क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एस एन। एस एन जो होता है ये टिन का सिंबल होता है। जितने भी एलिमेंट्स होते हैं सबके सिंबल भी आपको जरूर याद रखने हैं, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम्स में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें आपको सिंबल दिया जाता है और उसको सॉल्व करने के लिए पूछ लिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Vulcanisation of rubber is carried out by adding. तो वल्कनाइजेशन जो होता है रबड़ का वो कैरी आउट करा जाता है किस चीज को मिलाने की वजह से? तो हमारा आंसर हो जाएगा सल्फर। तो सल्फर जो होता है वो ऐड करा जाता है जिससे कि वल्कनाइजेशन का जो प्रोसेस होता है रबड़ का वो कैरी आउट हो सके। तो ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो हम आपको बता रहे हैं क्वेश्चन वही सेम क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर मिलेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the scientific name of onion? Onion जो होता है, प्याज जो होती है, उसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? अब साइंटिफिक नेम जो होते हैं ये इंपॉर्टेंट रहते हैं। एक क्वेश्चन आपको साइंटिफिक नेम के ऊपर भी मिल सकता है एग्जाम में। तो ओनियन का साइंटिफिक नेम क्या होगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा एलियम सेपा। एलियम कैपा जो होता है ये साइंटिफिक नेम होता है ओनियन का। Chemical name of bleaching powder is. Bleaching powder का केमिकल नेम क्या होता है? काफी बार डिस्कस कर चुके हैं, हमारा आंसर हो जाएगा कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। कैल्शियम हाइपोक्लोराइड जो होता है ये केमिकल नेम होता है ब्लीचिंग पाउडर का। Who is known as the father of medicine? तो फादर ऑफ मेडिसिन किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हिप्पोक्रेट्स। हिप्पोक्रेट्स जो है इनको फादर ऑफ मेडिसिन के नाम से भी जाना जाता था। और फादर जो रहेंगे फादर ऑफ डिफरेंट फील्ड जो टॉपिक रहता है उसकी सेपरेट वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, आप उसको भी देख सकते हैं, वो भी काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Largest internal organ of human body. तो अगर लार्जेस्ट ऑर्गन की बात करी जाए कि लार्जेस्ट पार्ट जो होता है ह्यूमन बॉडी में वो क्या होता है, तो वो रहेगा स्किन। स्किन जो होता है लार्जेस्ट पार्ट होता है बॉडी का। अगर आपसे पूछा जाए कि लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन कौन सा होता है तो हमारा आंसर हो जाएगा लीवर। लीवर जो होता है ये लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन होता है। अगर लार्जेस्ट पार्ट पूछा जाए एलिमेंट्री कैनाल का तो वो रहेगा स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है एलिमेंट्री कैनाल का लार्जेस्ट पार्ट हो जाता है। तो ये क्वेश्चन होते हैं जो कि अलग अलग तरीके से पूछे जाते हैं लार्जेस्ट पार्ट के ऊपर, तो इनको आप जरूर स्टडी करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Xerophthalmia is caused by deficiency of. तो जीरोफेथल्मिया जो डिसीज होती है ये किस चीज की कमी की वजह से होती है, तो हमारा आंसर हो जाएगा विटामिन ए। तो विटामिन ए की कमी की वजह से नाइट ब्लाइंडनेस जो बीमारी होती है वो होती है। नाइट ब्लाइंडनेस जो बीमारी होती है उसको ही जीरोफेथल्मिया के नाम से भी जाना जाता है। विटामिन ए जो होता है ये हमारी आई से रिलेटेड होता है। नाइट ब्लाइंडनेस और जीरोफेथल्मिया जो होंगी ये भी नाइट ब्लाइंडनेस की ही बीमारी होती है, तो ये रिलेटेड हो जाएंगी विटामिन ए से। Which gland is both exocrine and endocrine gland. तो ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है एग्जाम के लिए कि कौन सा ग्लैंड होता है जो कि एक एक्सोक्राइन ग्लैंड भी होता है और एक एंडोक्राइन ग्लैंड भी होता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा पेनक्रियास। तो पेनक्रियास जो होते हैं ये एक ऐसे ग्लैंड होते हैं जो कि एंडोक्राइन भी होता है और एक एक्सोक्राइन ग्लैंड भी होता है, दोनों काम होते हैं। और पेनक्रियास जो होती हैं ये किस चीज को सिक्रीट करती हैं, तो इंसुलिन जो होता है जो कि डायबिटीज से रिलेटेड होता है, तो पेनक्रियास जो होती हैं वही सिक्रीट करती हैं इंसुलिन को। तो ये भी आपको जरूर पता होना चाहिए, एग्जाम में पूछा जाता है। A person feel fatigued due to deposition of which acid in muscle. तो अगर यहाँ फैटिग की बात करी जाए तो फैटिग का मतलब होता है थकान। जो एक पर्सन होता है वो थकान फील करता है अगर उसके जो मसल्स होते हैं उसमें कौन सा एसिड डिपॉजिट हो जाए, तो हमारा आंसर हो जाएगा लैक्टिक एसिड। तो अगर लैक्टिक एसिड जो हमारी मसल्स होती हैं उसमें डिपॉजिट हो जाता है तो पर्सन जो होता है, जो व्यक्ति जो होता है वो हल्की सी थकान, वो उसकी वजह से थकान जो होती है वो महसूस करने लगता है। तो ये, ये होता है लैक्टिक एसिड की वजह से। Vitamin which is most readily manufactured in our body. तो सबसे ज़्यादा तेजी से कौन सा विटामिन होता है जो कि हमारी बॉडी में मैन्युफैक्चर होता है, हमारी बॉडी में बनता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा विटामिन डी। तो विटामिन डी जो होता है सबसे तेजी में बनता है हमारी बॉडी में। पहले भी डिस्कस कर चुके हैं इस क्वेश्चन को और ये दोबारा रिपीट हो गया। आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। जो विटामिन होते हैं इनसे काफी क्वेश्चन बनते हैं और सभी इंपॉर्टेंट रहते हैं। Litmus paper used in laboratory are obtained from. तो लिटमस पेपर जो होते हैं वो किस चीज से बने होते हैं, कहां से ऑब्टेन जो होते हैं वो किए जाते हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा लिचेंस। तो लिचेंस जो होता है वहां से ऑब्टेन किया जाता है, वहां से बनाए जाते हैं, वहां से पाया जाता है लिटमस पेपर को, जो कि हम यूज करते हैं अपनी लेबोरेटरीज में, टेस्ट के लिए यूज करा जाता है लिटमस पेपर को।
एसिड और बेसिक में कन्वर्ट करने के लिए भी लिटमस पेपर जो होते हैं वो यूज करे जाते हैं। तो लिटमस पेपर जो होते हैं ये ऑब्टेन किए जाते हैं लिचन से, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेंगे सबकी आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएगी हमारे चैनल पे। साथ ही हमने इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट तैयार करी है जो कि आपके Group-D Exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी, उनमें से आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन मिलेंगे। साथ ही उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा दिया गया है, तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके भी देख सकते हैं उनको, या फिर आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके भी देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो सारी पसंद आए तो उनको लाइक जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।